मानौ शरीर पूत्वी पर पाये जाने वाले सभी जीवित प्रजातियों में से नंबर एक पर रखा जाता है क्योंकि मानौ शरीर में बहुत सी ऐसी खुबिया पाये जाती है जो अन्य जीवों के शरीर में नहीं होती जी या दोस्तो आज का हमारे वीडियो मानौ शरीर से जुड़ा है आज हम आपको मानौ शरीर से जुड़े वे सभी रोचक तथे वध्यान से भरपुर जानकरी देने जा रहे है जो मानौ शरीर को समझने में लापकरी सिद्ध होगी तो चलिए जाते हैं दोस्तों जब आप मूबाइल खरीते हो तो उसके क्यामेरे के पिक्सल के बारे में बहुत ध्यान रखते हो कि ये कितना मेगापिक्सल का कामेरा है 14 मेगापिक्सल 16 मेगापिक्सल 12 मेगापिक्सल 13 मेगापिक्सल लेकिन क्या आपको पता है जो आपकी आख है वो कितने मेगापिक्सल की है सोचते हो कभी इस बारे में नहीं ना तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि यह आख कितने मेगापिक्सल की होती है तो दोस्तों यह आख जो आपकी होती है यह 576 मेगापिक्सल मतलब 476 मेगापिक्सल की होती है क्या आपको पता है आपके नाक जो है वो पचास हजार अलग अलग गन सूंग सकती है जी हाँ यह सच है अगर एक इंसान के पूरे जिंदगी में जो लार रहता है मतलब सलायवा जिसको हम बलते जिसको हम मुझ से टपका में होता हो और वही दूसरी तरफ आखे जो होती है वो कभी भी बढ़ती नहीं है वो बच्पन से मरने तक उसका साइट सेम ही रहता है शायद आपको यकिन नहीं होगा लेकिन यह सच है कि एक इंसान के शरीर में इतना लोह होता है जिसके एक तीन इंच का किला बन सकता है जी हा दोस्तो जो आइरन होता है हमारे बोड़े में उसको अगर हमें कलेक्ट करें तो उससे हम एक 3 इंच का जो नेल्स होता है कील कील जिसको हम बोलते है वो बना सकते हैं इतना तो सबको पता होता है कि इंसान के शरीर में बैक्टिरिया होते है लेकिन यह शायद आपको पता नहीं होगा कि अगर हमारे शरीर के सारे बेक्टिरिया को एक साथ इकत्र किया जाए तो उसका वजन होगा लगबग 4 पाउंड मतलब 1.8 कीजी दोस्तों जो हमारे पेट में पैदा होना अला एसीड होते है वो इतने शक्तिशाली होते है जिसे एक ब्लेट भी पिगल स दोस्तों में बहुत अच्छा लगता है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजीे और पहले आइकों जरूर प्रिस कीजिएगा हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुट बाइ एंड टेक क्यार